मशहूर जनवादी कवि आदम गोंडवी ने लिखा था, आंख पर पट्टी रहे और अक्ल पर ताला रहे, अपने शाह वक्त का यूं मर्तबा आला रहे। एक जनसेवक को दुनिया में क्या चाहिए, चार छह चमचे रहे, माइक रहे, माला रहे। जनप्रतिनिधि इसी रुआब के साथ क्या खुद को नियम और जनता से ऊपर समझ लेते हैं? जो यूपी के एक मंत्री ट्रेन पकड़ने के लिए अपनी गाड़ी platform के पास एस्केलेटर तक लेकर पहुंच गए, दूसरे मंत्री अपने समर्थकों के साथ पैर पकड़वाकर फोटो खिंचवाते चर्चा में आए हैं और आम लोग कहते हैं, हे भगवान।
मैं एक किसान का बेटा हूँ, उसी तरीके से रहता हूँ।
धर्मपाल सिंह उत्तर प्रदेश के पशुपालन मंत्री क्या सच बोलते हैं?
जो लोग सोने की चम्मच मुंह में देके पैदा होते हैं वो गरीब का दर्द नहीं जानते, वो सामान्य आदमी की पीड़ा नहीं समझते हैं, क्योंकि वो सामान्य तरीके से ट्रेन में चले नहीं, वो हवाई जहाज से चलते हैं, उनके हेलीकॉप्टर भी हो सकते हैं, तो वो इसका दर्द नहीं जानेंगे।
किसान के बेटे,
मैं एक किसान का बेटा हूँ, वो गरीब का दर्द नहीं जानते।
गरीब का दर्द, ये शब्द सुनकर जनता भी चाहेगी कि मंत्री जी जैसी गरीबी और दर्द मिल जाए। जहां उत्तर प्रदेश के मंत्री धर्मपाल सिंह अपनी गाड़ी लेकर सीधे रेलवे स्टेशन के platform वन के पास लगे एस्केलेटर तक लखनऊ में पहुंच गए। ये सफेद गाड़ी जिसे देखकर स्टेशन पर मौजूद लोग चकरा गए। माजरा क्या है, जहां रेलवे स्टेशन की आठ सीढ़ी और बारह कदम का रैंप भी चलकर मंत्री जी पार नहीं करना चाहते, बल्कि सीधे अपनी गाड़ी से platform वन के एस्केलेटर तक पहुंच जाते हैं, ताकि platform चार पर लगी ट्रेन तक वो पहुंच सकें। लोग सोशल मीडिया पर कह रहे हैं, अच्छा हुआ मंत्री जी ने कहीं ये नहीं कहा कि सुनो ट्रेन बाहर बुलवा लो। अच्छा हुआ कि मंत्री जी ने यह फरमान नहीं निकलवाया कि ट्रेन बाहर नहीं आ सकती तो बोगी ही बाहर ले आओ, मंत्री जी बैठेंगे। वो तो बस मंत्री जी अपनी गाड़ी लेकर भीतर तक चले गए।
इस रैंप के जरिए पैदल लोग ऊपर आते हैं और या अगर कोई विकलांग है तो वह इस रैंप के जरिए ऊपर आता है। और यहाँ से ये जो platform का एरिया है, इस platform के एरिया पर आने के बाद ये जो एक्सीलेटर लगा हुआ है, इस एक्सीलेटर के जरिए वो ऊपर यानी किसी भी platform पर जा सकता है। क्योंकि जो मंत्री जी थे उनकी जो गाड़ी थी वो platform नंबर चार पे थी, तो वो यहाँ तक जाना चाह रहे थे।
akhilesh yadav ने तंज कसा, लिखा, अच्छा हुआ मंत्री जी बुलडोजर से नहीं गए थे। तब धर्मपाल सिंह की सफाई आई।
मेरी एक गाड़ी थी, ड्राइवर था मेरा पी एस ओ। अत्यधिक जोर की बरसात हो रही थी, एक्सीलेटर तक गाड़ी पहुंची, मैं ऊपर उठ कर चला गया, ड्राइवर गाड़ी लेकर वापस आ गया। और ना तो platform पर कोई गाड़ी गई थी, ना किसी को कठिनाई थी, बस एक्सीलेटर के माध्यम से हम ट्रेन पकड़कर तब ट्रेन पर चढ़कर आए हैं।
बारिश थी तो क्या मंत्री जी सिर्फ आपके लिए थे? इसी बारिश में देखिए आम लोगों को, ये भीगते हुए पैदल चलकर ट्रेन पकड़ रहे हैं। आपकी तरह अपना सफेद हाथी लेकर platform में एस्केलेटर तक नहीं पहुंचे।
एक मंत्री अगर गाड़ी से platform के पास तक ट्रेन पकड़ने जा रहे हैं, दूसरे मंत्री संजय निषाद हैं, जिनकी समर्थकों के साथ ये तस्वीर वायरल है, जहां समर्थक पैर पकड़े हुए हैं। ये वही मत्स्य पालन मंत्री हैं जो पिछले साल आरती उतरवाते हुए वायरल हुए।
ललाट पे ज्योति, सूर्य समान ललाट पे ज्योति।
आरती के बाद अब पैर पकड़े समर्थक फोटो खिंचाते दिखे। पूछा गया, ये कौन सी राजनीति?
कार्यकर्ता हैं, पांव छूते हैं, पैर के पास बैठ जाते हैं। अब उसको दूसरे भाव में ले तो अलग मामला है। अगर उनके समाज में कोई नेता पैदा हुआ, हम उनके राजनीतिक गुरु हैं, अगर हमें गुरु मानते हैं तो गुरु मानते हैं तो क्या किसी समाज में गुरु पैदा होना क्या अन्याय है क्या?
गुरु होना गलत नहीं, लेकिन जिस समाज के उत्थान की बात करते हुए नेतागिरी चमकी हो, उस समाज के लोगों को साथ बैठाते तो अच्छी बात होती, न कि आरती उतरवाते और पैर पकड़वाते। लखनऊ से आशीष श्रीवास्तव के साथ aaj tak ब्यूरो।